Rohit Sharma एक और फाइनल खेलते खेलते रह गए और इस बात का पूरा क्रेडिट जाता है Shubman Gill को। गिल ने IPL 2023 के दूसरे क्वालिफायर में कमाल की सेंचुरी मारी और गुजरात को लगातार दूसरे फाइनल में पहुंचा दिया। गिल की इस बैटिंग की तारीफ सबने की और इन लोगों में Rohit Sharma भी शामिल रहे। रोहित ने मैच के बाद कहा, शुभमन ने कमाल की बैटिंग की, विकेट अच्छा था, उन्होंने 20-25 एक्स्ट्रा रन बनाए। पहले हाफ के बाद हम पॉजिटिव थे, ग्रीन और सूर्य ने बेहतरीन बैटिंग की, लेकिन हमसे नहीं हो पाया। हम इस मैच में पॉजिटिव रहना चाहते थे, हम पावर प्ले में अच्छा नहीं कर पाए। रोहित ने यह भी कहा कि उनकी टीम गुजरात के स्टाइल में ही उन्हें जवाब देना चाहती थी। रोहित बोले, हम चाहते थे कि गुजरात की तरह एक बल्लेबाज गेम को डीप ले जाए, जहां अच्छी पिच और छोटी बाउंड्री वाले ग्राउंड पर कुछ भी हो सकता था, लेकिन क्रेडिट गुजरात को जाता है जिन्होंने अच्छा खेला। मुंबई के ओपनर ईशान किशन ने इस मैच में बैटिंग नहीं की, उन्हें फील्डिंग के दौरान चोट लग गई थी। इस बारे में रोहित बोले, ईशान का कंकशन अप्रत्याशित था, इसके चलते लास्ट मिनट में चेंज करना पड़ा। हमें अलग कंडीशन और सिचुएशन में अडॉप्ट करना था। इस हार की चिंता नहीं है, इस गेम को खेलना, क्वालिफाई करना और इतनी दूर तक आना बड़ी बात है। इस सीजन की बैटिंग हमारे लिए बड़ा पॉजिटिव है जिसे हम आगे ले जा सकते हैं। सभी बॉलिंग टीम्स को चैलेंज मिला, हमने पिछले गेम में कमाल की परफॉर्मेंस दी थी। रोहित ने शुभमन की और तारीफ की और साथ ही WTC world test championship के फाइनल की और इशारा करते हुए उनकी ये फॉर्म बनी रहने की उम्मीद जताई। वो बोले, शुभमन को क्रेडिट देना होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि वो ये फॉर्म जारी रखेंगे। रोहित से इस मैच में टिम डेविड से पहले विष्णु विनोद को भेजने पर भी सवाल हुआ। इस पर उन्होंने कहा, टिम को इस सीजन एक रोल दिया गया था, मैं विष्णु को ऊपर भेजना चाहता था, लेकिन ये आज काम नहीं आया। मैच की बात करें तो रोहित ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया और गिल ने उनका ये फैसला पूरी तरह से गलत साबित कर दिया। मुंबई ने इस सीजन चेज करते हुए कई मैच जीते थे, लेकिन इस बार गिल के दम पर गुजरात ने इतना बड़ा स्कोर बना दिया कि मुंबई इसे चेज नहीं कर पाई। गिल ने 60 गेंदों पर 129 रन बनाए और गुजरात की पारी 20 ओवर्स में 233 रन पर खत्म हुई। जवाब में मुंबई की पूरी टीम 171 रन पर सिमट गई। मुंबई के लिए सूर्य ने सबसे ज्यादा 61 रन बनाए, जबकि तिलक वर्मा ने 43 और कैमरन ग्रीन ने 30 रन बनाए। गुजरात के लिए मोहित शर्मा ने 5 विकेट निकाले, जबकि मोहम्मद शमी और राशिद ने 2-2 विकेट अपने नाम किए और जॉश लिटिल के खाते में 1 विकेट गया। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।